डियर स्टूडेंट, आज का topic classification of power diode. तो ये क्या है, ये तीन प्रकार के होते हैं। कितने? तीन प्रकार के। तो पावर डायोड एक जनरल पर्पस डायोड और एक फास्ट रिकवरी डायोड, एक शॉर्टकी डायोड। और इसमें भी पहले इस जो जनरल पर्पस डायोड रहता है ये भी तीन टाइप का होता है, एक तो टनल डायोड, एक सिग्नल डायोड, एक वैरेक्टर डायोड। इन्हीं को हम आगे देखते हैं, ठीक है, एक एक करके। पहला देखते हैं हम जनरल पर्पस डायोड। पहला क्या है, जनरल पर्पस डायोड। तो इसमें भी क्या होंगे, बहुत सारे टाइप हैं और आपको लिखना कैसा है, बस मेरे साथ साथ आप नोट्स बनाइए, ठीक है। तो पहला लिखिए, पहला क्या है, जनरल पर्पस डायोड। तो इस डायोड का जो रिकवरी टाइम होता है वो कितना होता है, मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव माइक्रो सेकेंड। कितना होता है, ट्वेंटी फाइव माइक्रो सेकेंड। और इसकी जो करंट रेटिंग होती है आपकी किलो एम्पियर तक होती है। कितनी होती है, किलो एम्पियर तक, यानी कि एक एम्पियर से कितनी रेटिंग के आपके मार्केट में मिल जाएंगे, टू हज़ार एम्पियर तक। और जो इसकी वोल्टेज रेटिंग होती है पचास से पाँच हज़ार, यानी कि किलो वोल्ट तक के यूज़ होते हैं ये आपके। कितना, किलो वोल्ट तक के, फाइव। और इसकी जो ये किसके बने होते हैं आपके, सिलिकॉन के बनाए जाते हैं। किसके, सिलिकॉन मटेरियल के। और जो इनका आपका फॉरवर्ड रेजिस्टेंस रहता है वो कम रहता है, जितना कम होगा उसी की वजह से तो ये करंट फ्लो होती है। करंट किसकी वजह से होती है, जितना कम रेजिस्टेंस होगा। और रिवर्स बायस में उसका रेजिस्टेंस डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई क्या होती है, बढ़ने लगती है। डिप्लेशन अगर इसे रिवर्स बायस में जोड़ दोगे, किसमें, रिवर्स बायस में पी और एन, तो इनके बीच की जो चौड़ाई होगी वो बढ़ जाएगी और बढ़ने की वजह से करंट फ्लो नहीं होगा। तो इसका जो रिवर्स रेजिस्टेंस होता है वो अधिक होता है। तो जब हम इसे क्या करते हैं, एन माइनस यूज़ करते हैं सब्सटेंस मटेरियल, तब क्या होता है, रिकवरी टाइम इसका मान्य नहीं होता, इसलिए इसे क्या करते हैं, कम स्विचिंग स्पीड इक्विपमेंट में इसका यूज़ करा जाता है। किसमें, कम स्पीड में। तो इसका एक, इसके तीन टाइप और लिखवाए थे, एक टनल डायोड और एक आपका वैरेक्टर डायोड और उसके बाद एक और देखते हैं, ठीक है, इसे साफ करते हैं। अगला कौन सा है आपका, टनल डायोड। तो जो इसका, इसका जो आविष्कार था वो किसने किया था आपका, लियो साकी ने।
और कब करा था? Nineteen fifty seven, nineteen fifty seven में। और जो क्या करा था उसने, उन्होंने क्या करा था, बस क्या करा, पी जो आपका जर्मेनियम था उसके पीएन जंक्शन की हाई डोपिंग करी थी। पीएन जंक्शन में जर्मेनियम था उसकी क्या करी थी, हाई डोपिंग करी थी। फिर क्या हुआ था, बस ये आपका सिलेबस में नहीं है, बस थोड़ा बहुत जान लीजिए, ठीक है। तो उसका जो इससे क्या हुआ, ये माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी में बहुत उपयोगी हुआ। तीसरा इसका जो कभी कभार एसएससी के एग्जाम में पूछ लेता है कि इसका आप बताइए इसका एग्जाम आपका सिंबल कैसा होता है, तो सिंबल सिंपल उसी की तरह होता है, बस इसके क्या होते हैं टनल थोड़े से घूमे होते हैं। ये होता है आपका एनोड और ये होता है आपका कैथोड, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या था आपका, दूसरा था आपका बोलो सिग्नल डायोड, है ना, सिग्नल डायोड। तो जितना आपको रिवर्स बायस फॉरवर्ड बायस ये पढ़ाए हैं सब उसी का ही पढ़ाए हैं, तो इसका बस थोड़े बहुत लिख लीजिए। थोड़ा क्या होता है जो इसका पी पी आई बी होता है, P I B peak inverse voltage, वो कितना होता है, तीस वोल्ट से, तीस वोल्ट से एक सौ पचास वोल्ट, एक सौ पचास वोल्ट जो पीक इनवर्स रहता है, ठीक है, जो आपका ब्रेकडाउन वोल्टेज रहता है जो आपका रिवर्स बायस में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या था आपका वैरेक्टर डायोड, ये है, ये तो आपको पढ़ाए हैं बढ़िया से, उसे एक बार वीडियो देखिए वो पता लग जाएगा आपको। वैरेक्टर डायोड है ना, उस क्या होता है, एक ये कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर, कैपेसिटर इसे अच्छे से समझते हैं, ये साफ करते हैं, है ना। कौन सा है आपका वैरेक्टर डायोड, वैरेक्टर डायोड। तो इसका जो आ, क्या होता है, कैपेसिटर की तरह होता है। दो प्लेट रहती हैं, दो प्लेट क्या रहती हैं आपके कैपेसिटर की तरह, एक पी हो गई और एक एन हो गई। तो ये क्या है आपकी दो प्लेट है। कैपेसिटर भी क्या होता है कि आपके दो अगर मटेरियल हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, तो इनके बीच में कुछ ना कुछ चार्ज स्टोर हो जाता है। क्या हो जाता है, चार्ज स्टोर हो जाता है। और चार्ज स्टोर हो गया तो इसे क्या कहलाएंगे आप, कैपेसिटर। क्या कहलाएंगे, संधारित्र। तो इसका पहला पॉइंट क्या होगा, ये एक सिलिकॉन डायोड की तरह होता है। सिलिकॉन डायोड क्या है, संधारित्र की तरह होता है। दूसरा ये क्या होगा कि अगर सी क्या होता है आपका, सी की वैल्यू क्यू अपॉन बी, तो या क्या होती है, डी, यही होती है ना। जैसे रेजिस्टेंस का क्या होता है, रो एल अपॉन ए, तो इसमें ही कैपेसिटेंस में एक पी है और एक एन है, तो ये डी हो गई इसके बीच की, और जो पी है उनका क्या होगा, क्षेत्रफल हो गया। तो क्या होती है ये, ठीक है। ये क्या है आपकी एप्सिलॉन जो सेमीकंडक्टर है उसकी क्या है, परमिबिलिटी। दूसरा क्या है, ए क्या है, ए क्या है इसका क्षेत्रफल जो आप मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, और डी क्या है जो उसके डिप्लेशन लेयर है।
जो आपके पी और एन टाइप में जो डिप्लेशन लेयर बनी है उसके बीच की चौड़ाई है, तभी तो यहाँ कुछ ना कुछ चार्ज स्टोर हुआ था। जो चार्ज स्टोर हुआ था वो कितना था, 0.3 और 0.7, 0.3 और 0.7 जो आपका थ्रेशोल्ड वोल्टेज था, ठीक है। तो डिप्लेशन लेयर की मोटाई क्या होती है, वो डिप्लेशन, अगला पॉइंट क्या होता है, जो डिप्लेशन लेयर की मोटाई होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है रूट टू वोल्टेज के, रूट टू उसके वर्गमूल के, ठीक है। और इसका सिंबल क्या होता है, इसका सिंबल क्या होता है, डायोड, ये डायोड है, ठीक है। ये अब इसमें क्या करो, कैपेसिटर ये इस तरीके से बनता है, बस इस तरीके से बना दो और इसे क्या कर दो आप वेरिएबल बना दो, तो क्या रहता है आपका वैरेक्टर डायोड। उसके बाद हम पढ़ते हैं फास्ट रिकवरी डायोड, ठीक है। अगर इसमें क्या हो, रिवर्स वोल्टेज बढ़ाओगे तो डायोड की क्या होगी, इसकी कैपेसिटेंस भी बढ़ेगा। अगर उसका रिवर्स वोल्टेज बढ़ाओगे, अगर रिवर्स वोल्टेज बढ़ाओगे तो क्या होगा, डिप्लेशन लेयर बढ़ेगी, और डिप्लेशन लेयर बढ़ेगी तो क्या होगा, उनके बीच की दूरी बढ़ेगी, दूरी बढ़ेगी तो क्या होगा, डिप्लेशन बढ़ गई तो उनकी धारिता भी है क्या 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 होगी, घटेगी, क्योंकि क्या होगी, डी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके है, इसके। अगर डी बढ़ेगी, डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई बढ़ेगी, डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई बढ़ेगी तो सी क्या होगी, कम। अगर डी आपकी कम हो रही है डिप्लेशन लेयर, तो यानी कि इसका मतलब क्या है, कंडक्टिंग अवस्था में जा रहा है डायोड, तो ये इस कैपेसिटेंस क्या होगा उसके बीच का कम होगा, यानी कि कम चार्ज स्टोर होगा, ठीक है। कौन सा, अरे इस fast recovery diode. Fast recovery diode क्या था कि आपका जो आपकी ग्राफ बनवाया था पहले ये था, है ना। तो इसमें क्या था कि इसका रिकवरी टाइम हम निकाले थे, तो इसमें क्या निकाले थे, सॉफ्टनेस फैक्टर। सॉफ्टनेस फैक्टर कितना था, T T B upon T A, forward आपका रिवर्स करंट और ये आपका फॉरवर्ड करंट के रेशियो क्या कहते हैं, सॉफ्टनेस फैक्टर। अगर सॉफ्टनेस फैक्टर की वैल्यू आपकी वन हो गई तो क्या कहलाता है आपका फास्ट रिकवरी डायोड, क्या कहलाता है, फास्ट रिकवरी। इसका जो आपका जो इसका इसका जो जनरल पर इसका रिकवरी टाइम रहता है वो जनरल पर्पस डायोड का लगभग एक पाँच भाग होता है। और सिलिकॉन मटेरियल की जो मोटाई रहती है कि वोल्टेज ड्रॉप की क्या होती है, आपके प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। और आपका इस, ठीक है, और बाकी का इसका यूज़ देखें तो यूज़ क्या होता है, ये हाई स्विचिंग के लिए, हाई हाई स्विच रेक्टिफायर में यूज़ किया जाता है। किसमें, रेक्टिफायर में। दूसरा क्या होता है, free wheeling diode, free wheeling diode जो आप क्या पढ़ोगे, आप कन्वर्टर में पढ़ोगे, अग, जो इसके अगला चैप्टर है, इसके नहीं, इसके अगले, इससे अगले वाला चैप्टर है, उसमें पढ़ोगे आप फ्री व्हीलिंग डायोड। जब आप रेक्टिफायर बनाओगे तो रेक्टिफायर में क्या होता है, आप एक डायोड लगाते हो, तो डायोड क्या होता है, जैसे आप रेक्टिफायर ये बनाए, ठीक है, ये रेक्टिफायर बनाए। तो इसमें क्या होगा कि आप एक बैटरी भी लगाते हो, चार्जिंग के लिए बैटरी लगाते हो ना, तो ये क्या है बैटरी। तो इसी में जो आपका रिवर्स करंट फ्लो ना हो उसके लिए एक डायोड लगाते हैं, तो उसे ही क्या कहते हैं, फ्री व्हीलिंग डायोड। वो यू यूज़ करेंगे तो कौन सा यूज़ होता है आपका, फास्ट रिकवरी डायोड, ठीक है। उसके बाद देखते हैं आप शॉटकी डायोड। आप कौन सा शॉटकी डायोड है। तो ये डायोड का एक सिरा जो आपका डायोड होगा उसका एक सिरा किसका होगा आपका, कोई मटेरियल होगा धातु, और दूसरा सिरा किसका होगा आपका एन टाइप से, यानी कि धातु डायोड का एक सिरा गोल्ड सिल्वर प्लेटिनियम मटेरियल तथा दूसरा सिरा सिलिकॉन से ड्रॉप में प्राप्त एन टाइप सेमीकंडक्टर का होता है। तो जो आपका ये होगा तो आपका कोई भी मटेरियल होगा जो पॉजिटिव का काम करेगा वो कौन कैसा होगा, कोई भी आपका मटेरियल होगा, आपका गोल्ड हो सकता है, आपका सिल्वर हो सकता है, आपका प्लेटिनियम हो सकता है। और जो ये होगा वो कैसा होगा, एन टाइप होगा। तो ये किसका काम करेगा आपका पी का, और ये किसका काम करेगा एन टाइप का, ठीक है, बात समझ में आई। तो जो इसका सिंबल होता है, सिंबल कैसा होता है आपका, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये कैसा है, ये किसका सिंबल है आपका, शॉटकी डायोड का, किसका, डायोड, ठीक है। तो बस इतना ही देखना, और क्या सिंबल इतना आपका सिलेबस में है नहीं, बस आपका बेसिक बेसिक पढ़ लीजिए। और ये कैसी डिवाइस है, सब कैसी हैं आपके यूनिपोलर, जो वन डायरेक्शन में करंट फ्लो करती हैं, तो कैसी हैं आपके, ठीक है। और जो इसमें पी पी टाइप जो मटेरियल यूज़ हो रहा है किस टाइप किसका है आपका, आपका किसका, गोल्ड सिल्वर, ये किसी भी धातु का हो सकता है, ठीक है। और इसके जो बी आई करेक्टरिस्टिक्स सेम है इसकी तरह, ठीक है। और जो वोल्टेज रेट करंट होता है वो क्या होता है, हाई होता है, तो किसमें होगा, एम्पियर में या किलो एम्पियर में, ठीक है, एम्पियर में या किलो एम्पियर में, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में।